Hello guys, once again welcome to my channel the study target. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे surface area volume के जो टफेस्ट क्वेश्चन होते हैं क्लास 10th के लिए, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम लोग देखेंगे जो क्वेश्चंस होते हैं वो किस तरीके के आते हैं और क्या किस तरह से आपको सोचना होता है, क्योंकि जब आप एग्जाम देते हैं तो वहाँ पे फार्मूले तो आपको सब कवर होते हैं, बट यहाँ पे जो बोर्ड में जो क्वेश्चन आते हैं 6 मार्क्स के या 4 मार्क्स के, उसमें क्या होता है कि कुछ अपना दिमाग लगाना होता है, कुछ कॉन्सेप्ट ऐसा होता है जिसको अपने हिसाब से सोचना होता है, कुछ चीज़ें दी नहीं होती हैं बट आपको जज करना होता है, क्योंकि जब आप जज करेंगे तभी तो आप सही वे में फार्मूले को अप्लाई कर पाएंगे। तो ये मैं 10 क्वेश्चन की सीरीज लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको इस वाले पार्ट में 5 क्वेश्चन करा दूंगा और अगले वाले में 5 करा दूंगा। तो ये टफेस्ट क्वेश्चन है, बाकी मैंने और क्वेश्चन तो कराए ही हैं, आप जाके चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। तो चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, how many shots each having diameter 3 centimetre can be made from a cuboid lead solid of dimension 9 centimetre, 11 centimetre and 12 centimetre. तो इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद देखिए यहाँ पे बोला है how many shots, यानी नंबर ऑफ शॉट्स आपको बताने हैं, यानी कितने शॉट बनेंगे। हैविंग डायमीटर ऑफ 3 मीटर, 3 सेंटीमीटर, उसका डायमीटर दिया गया है, ठीक है। अब बनाना किससे है, कोई क्यूबॉइडल लीड है यहाँ पे सॉलिड, यानी कोई क्यूबॉइड है उससे बनाना है, ठीक है। और उसकी डायमेंशंस दी गई है, मतलब लेंथ दी गई है, ब्रेथ दी गई है और हाइट दी गई है। तो इससे जब ये यहाँ पे कितने शॉट्स बनेंगे तो आप समझिए, जैसे 10 kg अगर मिट्टी है, ठीक है, और उससे आपको कोई चीज़ बर्तन बनाना है, तो जो आप बर्तन बनाएंगे वो भी कितना होगा, 10 kg का ही होगा। बट क्या होंगे कि 10 kg की मिट्टी है तो मान लीजिए आप 100-100 ग्राम के बर्तन बना रहे हैं, तो कितने बर्तन बनेंगे, तो आप क्या करेंगे, 100 ग्राम से क्या करेंगे, 10 kg को डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो सेम टू सेम यहाँ पे भी वही प्रोसेस है कि जो बड़ा मटेरियल है आपका, जिससे कट करके दूसरी चीज़ बनाई जा रही है, तो बड़े वाले का जो वॉल्यूम होगा उससे क्या करेंगे, छोटे वाले के वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे, तो नंबर ऑफ जो भी मटेरियल बन रहा है उसके क्वांटिटी के बारे में हमको पता चल जाएगा। तो बस यही अप्रोच यहाँ पे लगाना है। बस समस्या यहाँ पे क्या है, शॉर्ट्स वगैरह, मतलब यहाँ पे डायमीटर दिया गया है, तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये जो शॉर्ट्स हैं वो किस शेप में है, स्फीयर के शेप में है, ठीक है, स्फीयर के शेप में है। तो ये जो डायमीटर दिया गया है, स्फीयर का डायमीटर दिया गया है, तो डायमीटर ऑफ शॉर्ट्स क्या दिया है, सॉरी हाँ, डायमीटर ऑफ शॉर्ट्स कितना हो गया, 3 सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है। तो इसका हम लोग रेडियस निकाल लेंगे, तो रेडियस ऑफ शॉर्ट्स कितना हो गया, 3/2 सेंटीमीटर, मतलब रेडियस डायमीटर का आधा होता है। तो यहाँ से देखिए हमें पता चल गया। अब हम क्या करेंगे, वॉल्यूम ऑफ वन शॉट, यानी एक शॉट का वॉल्यूम हमने निकाल लिया। तो वॉल्यूम, ये जो शॉट है किसके शेप में है, स्फीयर के शेप में है। स्फीयर में मैंने बताया है कि वॉल्यूम कितना होता है, 4/3 पाई are cube, यही वॉल्यूम होता है, ठीक है। अब उसके बाद एक चीज देखते हैं कि किससे बना हुआ है।
एक क्यूबॉइड के लीड से बना हुआ है, ठीक है। तो एक क्यूबॉइड से बना हुआ है तो volume of lead, volume of lead, तो लीड की अगर वॉल्यूम निकालना चाहें तो जो ये लीड है क्यूबॉइड टाइप का है तो इसका वॉल्यूम होता है length into breadth into height, ठीक है। बस आपको क्या कर देना है, लेंथ भी दिया है, ब्रेथ भी दिया है और हाइट भी दिया है। तो अब यहाँ पे इस लीड से शॉर्ट बनाया जा रहा है, तो ये बड़ा वाला एलिमेंट है और ये छोटा वाला है, तो बड़े वाले को क्या करेंगे, छोटे वाले से डिवाइड कर देंगे, तो नंबर ऑफ शॉर्ट्स हमें पता चल जाएंगे। तो हमारा जो फार्मूला बन गया नंबर ऑफ शॉर्ट्स, ठीक है, equal to volume of lead, volume of lead upon volume of one shot. तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखेंगे, एग्जाम में ऐसे ही करना है। अगर क्वांटिटी वाले क्वेश्चन आ गए तो बाकी कुछ नहीं करना है इसमें। तो वॉल्यूम ऑफ लीड की अगर हम लोग बात
तो बस यहाँ पे फार्मूले में वैल्यू रख लेते हैं। तो देखिए वॉल्यूम ऑफ लीड, तो जो लीड का वॉल्यूम है वो कितना है, length into breadth into height है, ठीक है। और वॉल्यूम ऑफ वन शॉट कितना है, 4/3 पाई are cube. ये मैंने फार्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है दोनों, बस मैंने यहाँ पे वैल्यू को रख दिया। अब उसके बाद इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए लेंथ कितना है 9, ब्रीथ 11 और हाइट कितनी है 12, तो 9 इंटू 11 इंटू 12 हो गया। यहाँ पे हो गया 4/3, पाई की वैल्यू हो गई 22/7, आर की वैल्यू कितनी ले लेंगे 3/2, यहाँ पे किया हुआ है, कोई भी 1.5 इसको नहीं लिखेगा, पॉइंट से हम लोग यहाँ पे कैलकुलेशन में बचने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आर क्यूब लिखा हुआ है तो 3/2 3/2 3/2, क्योंकि ये 3 बार है तो इसको 3 बार लिखना पड़ेगा। हाँ, उसके बाद देखें अब इसको कट कर लेते हैं। तो देखें 3 से ये 3 कट जाएगा, ठीक है, 2 इंटू 2 4 से 4 कट गया। उसके बाद 2 से देख लीजिए ये 11 कट गया, है ना। अब यहाँ पे ऊपर नीचे भी आप कट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये 11 से ये 11 कट जाएगा, 3 इंटू 3 9 से 9 कट गया, तो ऊपर बच गया 12 और सबसे नीचे बचा है 7, तो ये 7 पलट जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो 7 मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो 12 7 जा कितना हो जाएगा 84 शॉर्ट। तो आपका आंसर आ जाएगा 84 शॉर्ट। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैंने सोचा इसको बता दें। और कुछ लोग ये सोचते हैं कि शॉर्ट होता क्या है, मतलब इस तरह की चीज़ें, तो आप ये समझ आइए स्फीयर इसलिए होगा क्योंकि केवल यहाँ पे डायमीटर दिया है, हाइट वगैरह की बात नहीं हुई है। अगर आपके सामने सिलेंडर होगा तो उसकी हाइट वगैरह की भी बाद में बात होगी। अगर आपके सामने कोई कोन होता है, है ना, तो कोन में भी क्या होगा, हाइट होगा या स्लेंट हाइट होगा, इस चीज़ें होगी। तो केवल यहाँ पे रेडियस दिया हुआ था यानी डायमीटर दिया हुआ था, तो स्फीयर की बात।
देखें इस क्वेश्चन में कह रहा है कि two solid cone A and B are placed in a cylindrical tube as shown in the figure. अच्छा, ये कोई सिलेंड्रिकल ट्यूब है, इसमें देखिए दो कोन, एक ए वाला कोन और एक इधर वाला कोन, दो कोन यहाँ पे सेट कर दिए गए हैं। The ratio of the capacity 2:1, मतलब ये दोनों कोन जो हैं इनका रेशियो दिया गया है इनकी कैपेसिटी का। तो कैपेसिटी का मतलब यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम से है, तो इससे घबराने की जरूरत नहीं है। यानी दो कोन जो है हमारे पास, एक कोन नंबर फर्स्ट है, एक कोन नंबर सेकंड है।
इसका भी रेडियस कितना हो जाएगा, डायमीटर जब 6 है तो रेडियस कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, है ना। तो रेडियस ऑफ कोन को अगर मैं ऐसे लिखूं तो r equal to ए कितना हो गया, 6/2, यानी 3 सेंटीमीटर हो जाएगा, क्योंकि डायमीटर अपॉन 2 करेंगे तो रेडियस मिल गया, ठीक है। तो कोन का रेडियस भी सेम होगा और ये जो सिलेंडर है उसका भी रेडियस सेम है, क्योंकि बेस सबका सेम है, तो ये रेडियस को यूनिवर्सल मान के चलते हैं कि तीनों के लिए सेम है। बट यहाँ पे देखिए बोला है क्या है, रेशियो ऑफ their capacities. अच्छा, देयर का यहाँ पे वैल्यू किससे है, सिलेंड्रिकल ट्यूब से है, यानी सिलेंडर का सॉरी कोन से है, cone A and B are placed है ना, तो जो प्लेस्ड है उनकी कैपेसिटीज का रेशियो दिया गया है। यानी पहले वाले जो कोन है उसका V1 अगर मान ले वॉल्यूम और दूसरे वाले का V2 मान लें, तो इसका रेशियो दिया गया है 2/1, ठीक है, 2:1। अब उसके बाद आपसे पूछा क्या है, find the heights and capacities of cone, ठीक है। तो heights and capacities of cone आपको बताना है। तो हाइट अगर इसकी पहले वाले की h1 suppose कर लें, दूसरे वाले की h2 suppose कर लें, तो वैल्यू आपको बतानी है, ठीक है। अब उसके बाद और क्या निकालना है, also find the volume of the remaining portion of the solid. तो एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे जो चीज़ हमें गिवन है उसी के हिसाब से काम करेंगे। तो हमें गिवन क्या है, V1 upon V2, ठीक है। तो V1 की अगर बात करें, V1 का मतलब पहले वाले कोन का, ये जो कोन A है, ये वाला कोन कौन सा है, A वाला है, और ये कोन कौन सा है, B है। तो कोन A का वॉल्यूम कितना होगा, 4/3, सॉरी कोन है ना, तो कोन का वॉल्यूम कितना होता है, 1/3 होता है ना, 4/3 नहीं होता, 1/3 पाई आर की वैल्यू कितनी है, 3 का स्क्वायर are square, और h हो गई पहले वाले की h1 मान लिया, ठीक है। 1/3 दूसरे वाले का पाई आर की वैल्यू कितनी हो गई, 3 स्क्वायर, और इसके हाइट को क्या मान लिया, h2 suppose कर लिया, तो ये हो गया 2/1। तो यहाँ से देखिए कट हो जा रहा है, सब कुछ कट रहा होगा, तो ये देखिए ये सब कट गया है ना, ये 3 स्क्वायर से 3 स्क्वायर, पाई से पाई, 1/3 से 1/3, तो सीधे मिल गया h1 upon h2 की वैल्यू कितनी मिल गई, 2/1। तो यहाँ पे हाइट का भी रेशियो आपको पता चल गया। अब आपसे बोला है find the heights and capacities of the cone, तो अब उसकी कैपेसिटीज भी आपको बतानी है। तो अब देखें h1 और h2 का रेशियो मिल गया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप इस फिगर को अगर ध्यान से देखें, इसीलिए मैंने इसको टफेस्ट बोला था, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक h1 है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या है, h2 है। तो ये टोटल अगर आप देखें तो यहाँ से यहाँ तक कितना है, 21 है। तो आप कह सकते हैं h1 plus h2 की वैल्यू कितनी है, 21 है, ठीक है। अगर यहाँ से आप इसको सॉल्व कर लीजिए तो h1 की वैल्यू कितनी मिल रही है, 2h2 मिल रही है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा h1 equal to 2h2 मिलेगा। तो h1 की जगह पे यहाँ पे 2h2 जब रख देंगे प्लस h2 तो कितना मिल जाएगा, 21। तो मिल गया 3h2 equal to 21। तो h2 की वैल्यू कितनी हो गई, 3 से डिवाइड हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, 7 सेंटीमीटर। h2 की वैल्यू जब 7 सेंटीमीटर आ गई तो यहाँ पे h1 की वैल्यू आप आराम से निकाल सकते हैं, 2 इंटू इसकी जगह पे क्या रख देंगे, 7, तो कितना हो जाएगा, 14 सेंटीमीटर। तो आपने पहला आंसर तो निकाल लिया h1 h2, ठीक है, h1 h2 आपने निकाल लिया कि जो पहला वाला है इसका हाइट 14 सेंटीमीटर है और जो दूसरा वाला है उसका कितना है 7 सेंटीमीटर है, तभी तो टोटल 21 हुआ। तो ये चीज़ें आपने निकाल ली। अब बोला है उनकी कैपेसिटीज भी आपको बतानी है। तो कैपेसिटी देखें, पहले वाले कोन का जो कैपेसिटी होगा 1/3 पाई are square h1। अब हम लोग यहाँ पे सीधे वैल्यूज को पुट कर लेते हैं। तो देखिए 1/3 पाई की वैल्यू हो गई 22/7, आर की वैल्यू हो गई 3 × 3 और h1 की वैल्यू कितनी हो गई, h1 की वैल्यू मैंने अभी निकाली थी 14, ठीक है। तो 3 से 3 कैंसिल आउट हो गया, 7 से 14 कट गया दो बार में, तो कितना आ गया 3 × 2 6, 6 × 22 कितना आ जाएगा 132 सेंटीमीटर क्यूब, ये हो गया है ना। अब उसके बाद वॉल्यूम 2, दूसरे का वॉल्यूम अगर निकालना चाहें तो 1/3 पाई की जगह पे हो गया 22/7, आर की वैल्यू हो गई 3 × 3 और h2 की वैल्यू कितनी हो गई 7, तो 7 से 7 कैंसिल आउट हो गया, 3 से 3 कट गया, तो ये कितना आ गया 66 सेंटीमीटर स्क्वायर क्यूब, क्योंकि वॉल्यूम है तो क्यूब होगा। तो दोनों का मैंने क्या किया, कैपेसिटी भी निकाल लिया, मतलब वॉल्यूम निकालना था, ठीक है, इतना चीज क्लियर हो गया। अब उसके बाद बोला है also find the volume of the remaining portion of the solid. Solid का जो रिमेनिंग पोर्शन है, जब इन दोनों को आपने सेट कर दिया तो रिमेनिंग बचा कितना, रिमेनिंग आपका ये वाला पार्ट बचा हुआ है, इधर का और इधर का, तो इसका वॉल्यूम कितना होगा। तो इसका वॉल्यूम निकालने के लिए इस टोटल बड़े वाले सिलेंडर का वॉल्यूम में से इन दोनों को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो इन दोनों का तो पहले ही निकाल चुके हैं, तो उसको बस माइनस कर लेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ रिमेनिंग पोर्शन यहाँ आप लिख लेंगे, volume of remaining portion is equal to volume of cylinder minus volume of first cone minus volume of second cone, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर अगर आप निकालें तो पाई are square H होता है, तो pi r square h minus v1 की वैल्यू हो जाएगी 132 माइनस v2 हो गया 66, तो ये हो गया 22/7, आर की वैल्यू हो गई 3 × 3, एच की वैल्यू कितनी हो गई, टोटल वैल्यू 21 है ना, तो 7 से देखे कट गया कितनी बार में, 3 बार में, माइनस इन दोनों को प्लस कर लेंगे क्योंकि दोनों माइनस है तो प्लस हो जाएंगे, तो 6 2 8 यानी 198 हो जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 3 3 9 3 27, 27 का 2 में मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा 54 × 11 माइनस 198। अब इसको 4 11 से मल्टीप्लाई करेंगे 5 4 9 और ये हो जाएगा 5 5 4 9 4 यानी 198। इसको माइनस कर लेते हैं, 14 में से 8 चला गया 6, 8 में से 9 गया 9 और 4 में से 1 गया 3, तो ये आपका आंसर हो जाएगा रिमेनिंग पोर्शन का हो जाएगा 396 सेंटीमीटर क्यूब आपका ये आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे 6 मार्क्स के, तो आपको इसके लिए बिल्कुल तैयार होकर चलना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करिएगा, उसके बाद एक thanks का कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि मेहनत बहुत लगती है। ठीक है। Marbles of diameter 1.4 centimetre are dropped into a cylindrical beaker of the diameter 7 centimetre containing some water. मतलब कोई देखिए कोई बीकर है जिसका डाया कितना है 7 सेंटीमीटर है, ठीक है, इस चीज़ को समझिए। कोई बीकर है वो सिलेंडर टाइप का है, देखिए सिलिंड्रिकल बीकर, तो मैंने एक बीकर बना लिया, इसकी डाया 7 सेंटीमीटर है, तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा 7/2 सेंटीमीटर, ठीक है। डाया इसका 7 था तो इसका रेडियस इसका आधा हो गया 7/2 सेंटीमीटर, इतना क्लियर हो गया। अब इसमें कुछ वाटर भरा हुआ है, तो बोल रहा है कि कुछ मार्बल्स हैं जिसका डायमीटर कितना है 1.4 सेंटीमीटर है, इसके अंदर इसमें फेंका जा रहा है, ठीक है। तो find the number of marbles that should the drop into the water beaker so that the water level raise इतना। तो कह रहा है वाटर लेवल इसका कुछ 5.6 सेंटीमीटर आ जाए, तो ये पता करना है कि इसमें कितने मार्बल फेंके जाएं कि इसका जो वाटर लेवल है कुछ इतने हाइट तक आ जाए, यानी ये जो हाइट है वाटर लेवल की 5.6 सेंटीमीटर तक आ जाए, ये बोला गया है, ठीक है। तो इसमें जितना मार्बल इसके अंदर ऐसे फेंकेंगे, जैसे मान लीजिए मार्बल है, तो जितने मार्बल इसके अंदर फेंकेंगे तो ये क्या करेगा, ये इधर तली में आके बैठता रहेगा मार्बल, मार्बल इधर आके बैठेगा और पानी ऊपर जाएगा वाटर लेवल। तो जितने मार्बल यहाँ पे सेट होंगे उतना ही वॉल्यूम क्या होगा, पानी का ऊपर जाएगा। तो इसका मतलब कह सकते हैं कि volume of n number of marble equal to volume of 5.6 volume of water है ना, volume of water standing 5.6 metre या volume of standing water up to 5.6 centimetre height तक जितने वाटर फिल होंगे उसके वॉल्यूम के क्या होगा, इक्वल होगा, ऐसे आप लिख सकते हैं। तो सीधा सा लॉजिक है यहाँ पे कि कितने नंबर ऑफ मार्बल होंगे। तो आप ये कह सकते हैं कि एक मार्बल का वॉल्यूम निकाल लें, यानी छोटा मार्बल, उसको डिवाइड कर दें किससे, यहाँ तक जितना पानी इसमें भरा हुआ है यहाँ तक के पोर्शन से क्या कर दें, डिवाइड कर दें, तो हमारा आंसर आ जाएगा जैसे सेम टू सेम। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप नंबर ऑफ मार्बल, ठीक है। एकदम शॉर्ट में मैं बता रहा हूँ कि ऐसा क्वेश्चन अभी मैंने पहला वाला बताया था, सेम टू सेम वही है। बड़े वाले का जो वॉल्यूम है वो, यानी volume of cylinder, volume of water up to 5.6 centimetre तक जो वाटर है उसका वॉल्यूम निकाल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वन मार्बल, एक मार्बल का वॉल्यूम, इससे डिवाइड कर देंगे हमारा आंसर आ जाएगा। तो जो ये वाटर है वो सिलेंडर के रूप में है, तो सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होता है, पाई are square H होता है, ठीक है। और वॉल्यूम ऑफ वन मार्बल की बात करें तो जो मार्बल है हमारा वो किस शेप में रहेगा, स्फीयर के शेप में रहेगा। ऐसे भी यहाँ पे केवल डाया दिया हुआ है तो ये स्फीयर के शेप में रहेगा, ठीक है। तो इसका डाया देखें कितना है, 1.4 सेंटीमीटर है। तो इसका जो रेडियस होगा ना, रेडियस 1.4 डिवाइड बाई 2 सेंटीमीटर होगा, इसका ध्यान रखें। तो इसके रेडियस को मैंने कैपिटल आर सपोज कर लिया और इसको मैंने स्मॉल are मान लिया था, उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप कुछ भी मान सकते हैं। तो ये हो गया 4/3 पाई और ये हो जाएगा आर क्यूब, ठीक है। अब वैल्यूज को पुट करते हैं, उसके बाद हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखिए पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया। अब आर की वैल्यू देखें यहाँ पे, तो इसका सिलेंडर का मैंने लिया था तो ये हो जाएगा 7/2 इंटू 7/2 और एच कितना है, 5.6 है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया 4/3 इंटू, अब यहाँ पे जो वैल्यूज है वो है 1.4/2, 1.4/2, 1.4/2, ठीक है। अब इसको हम लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए कट रहा होगा, कुछ ना कुछ तो हो रहा होगा। 2 इंटू 2, 4 से 4 कट गया। उसके बाद <clears throat> देखें पॉइंट के बाद यहाँ पे एक अंक है ना, तो ए वाला पॉइंट से पॉइंट कट गया और 14 से कट जाएगा सीधे 4 बार में, ठीक है। अब 2 इंटू 2 4 से ए वाला 4 कट गया, ठीक है। अब उसके बाद क्या हो रहा है कि जो चीज़ें बची हैं उसको ध्यान से देखिए। यहाँ पे देखिए 2 से कट जाएगा कितनी बार में, 0.7 टाइम्स में, क्लियर है। अब उसके बाद जो बचा है मैंने उसको पहले लिख लेता हूँ। देखिए 7 ऊपर बचा, 7 बचा, ठीक है। अब जो इधर नीचे है ना वो पलट के ऊपर चला जाएगा, तो 3 ऊपर चला गया। अब क्या बचा, 1.4 और 0.7। अब करना क्या है, देखिए 1.4 है, ठीक है। तो हम क्या करें, यहाँ पे पॉइंट लगा के, यहाँ पे पॉइंट देखिए, पॉइंट हटाएं या तो ऐसे करें, 7 से कट जाएगा कितनी बार में, 0.2 बार में, 7 से कितनी बार में कट जाएगा, 0.1 टाइम्स में, ठीक है। तो ऊपर हो गया 3 और नीचे अगर इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 1 जा 2, दो अंक पे पॉइंट है तो एक जीरो लगा के ऐसे पॉइंट बना सकते हैं, क्लियर है। अब उसके बाद इसको क्या कर सकते हैं, 3 इंटू 3 पॉइंट लगा के 2 जीरो बना दिया। अब यहाँ पे देखिए 0.02 है, तो दो अंक पे ऊपर भी पॉइंट है और दो अंक पे नीचे भी है, तो पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो गया, तो कितना आ गया 300/2, मतलब 150 मार्बल। तो आपका आंसर आ जाएगा 150 मार्बल, क्लियर है। तो इस तरह से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, इसमें उलझना नहीं है, बिल्कुल आसान होता है। और इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो उससे घबराने की जरूरत नहीं है, क्लियर है। बाकी जो लोग अभी तक आपको ग्रुप मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक ग्रुप होगा, उसमें जो है आप जाकर के ज्वाइन हो सकते हैं। शायद एकेडमिक का ग्रुप नहीं है वो, या तो आप मुझे पर्सनल, मेरा नंबर नीचे पड़ा होगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे मुझे मैसेज करें, मैं आपको एकेडमिक ग्रुप में ज्वाइन कर दूंगा। आप वहाँ पे क्वेश्चन मुझसे पूछेंगे, मैं डायरेक्टली आपको। How many cubic centimetre of iron is required to construct an open box whose external dimension are इतना, provided the thickness of iron 1.7 centimeter, sorry 5 centimeter, if one cubic। काफी खतरनाक क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे जो दिया गया है ओपन बॉक्स दिया गया है और ये है कैसा, cube, how many cubic centimetre, अच्छा iron is required to external dimension। अच्छा यहाँ पे देखिए लेंथ, ब्रेथ और हाइट दिया गया है, तो इसका मतलब एक क्यूबॉइड टाइप का दिया हुआ है, ऊपर का पोर्शन खुला हुआ है, ठीक है। तो बोला क्या है कि इसको बनाने में कितना आयरन लगेगा, कितना आयरन लगेगा। तो how many cubic centimetre से आपको सीधे समझ में आ जा रहा है कि क्या पूछा है, वॉल्यूम पूछा हुआ है। तो आपको वॉल्यूम बताना है कि वॉल्यूम कितना लगेगा। तो आप अपने से समझिए कि जैसे मान लीजिए कि बॉक्स है, है ना, बॉक्स है, तो बॉक्स का देखिए सबसे पहले लेंथ, ब्रीथ और हाइट दिया गया है। ये बॉक्स रहा ऐसा, ठीक है, ये बॉक्स हो गया।
कुछ इस तरह से बॉक्स होता है। अब इसका लेंथ, ब्रीथ और हाइट दिया है, ये दिया है 36, ठीक है, और ये ब्रीथ हो गई ये वाली, ये हो गया 25, और ये हाइट हो गई कितनी, 16.5। तो ये तो एक्सटर्नल डायमेंशन हो गया। तो आप क्या करेंगे, बाहर बाहर का पहले निकाल लेंगे, ऊपर वाला पोर्शन देखिए बिल्कुल खाली है, खुला हुआ है, तो एक्सटर्नल वॉल्यूम आप निकाल लीजिए। उसमें क्या करिए, अब कुछ मोटाई गया, जैसे मान लीजिए अब इसमें आपको ऐसे नहीं समझ में आएगा तो मैं क्या करता हूँ, ऐसे बना लेता हूँ। जैसे मान लीजिए ए है, ये नीचे का देखिए ये वाला मैंने ऐसे इसको बना लिया, ये इस वाले पोर्शन को मैंने बना लिया, ठीक है, इस वाले को बना लिया। अब इसमें कुछ थिकनेस कर दिया, अब थिकनेस कर दिया तो कुछ अंदर वाला मटेरियल भी ऐसे बनेगा। तो थिकनेस जो बना है वो कहाँ कहाँ इफेक्ट डालने वाला है, इस बात का हम लोग ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे देखें ये जो हमारी लंबाई थी 36 है ना, अब थिकनेस हमारा कितना है 1.5 है, तो 1.5 आपका इधर होगा और 1.5 आपका इस तरफ होगा। तो दोनों तरफ से जो लेंथ है, जो लंबाई है वो कम हो गई, कितनी, 1.5 इधर से, 1.5 इधर से, तो ये बीच में कितनी होगी, 3 कम हो गई, तो टोटल कितनी होगी, 33 हो गई। तो जो इंटरनल लेंथ मिल गई, ठीक है, इंटरनल लेंथ मिल गई कितनी, 33। बात समझ में आ रही है, सेंटीमीटर। अब उसी तरह से अगर ये ब्रीथ, ये बाहरी ब्रीथ आपकी कितनी है, 25 है, ठीक है, तो 1.5 तो इधर से गायब हो जाएगा इस तरफ से, और 1.5 आपका इधर से गायब हो जाएगा, ठीक है, 1.5 आपका इधर से गायब हो जाएगा, तो टोटल 3 इसमें से भी गायब हो जाएगा। तो ब्रीथ इसकी इंटरनल कितनी हो जाएगी, 25 में से 3 माइनस कर देंगे तो हो जाएगी 22 सेंटीमीटर। अब बात आ गई हाइट की। जब हाइट की बात आ गई तो हाइट वाले में एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि ऊपर वाला पोर्शन तो खुला हुआ है, तो ऊपर वाले पोर्शन में थिकनेस की यहाँ पे बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, बट नीचे वाला पोर्शन में ये थिकनेस, इसका हाइट, जैसे मान लीजिए ये हाइट कुछ यहाँ तक फैला होगा ना, ये वाली जो हाइट है आपका कुछ ना कुछ ऐसे कवर किया होगा अंदर की तरफ, तो इधर से थोड़ा सा कमी हुआ होगा, बट ऊपर से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नीचे वाले में 1.5 कम हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हाइट दिया गया है 16.5, इसमें से क्या करेंगे, यहाँ तो साइड में लेफ्ट राइट दोनों तरफ माइनस कर रहे थे, यहाँ पे केवल एक माइनस करना पड़ेगा क्योंकि ऊपर वाला पोर्शन खुला हुआ है, तो वहाँ पे 1.5 जो थिकनेस है वो होगा नहीं, तो उसको ऊपर वाले को माइनस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल जो नीचे पोर्शन है उसी में से 1.5 को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो आपकी इंटरनल हाइट हो जाएगी वो हो जाएगी 15 सेंटीमीटर। तो बस यही तो ध्यान देना था यहाँ पे, ठीक है, बस ये ध्यान दिया आपने, आपका काम हो गया। तो जो एक्सटर्नल डायमेंशन है वो लेंथ हो गया कितना, 36 था, ब्रीथ 25 था और हाइट कितना था, 16.5 था। ये एक्सटर्नल हो गया और ये इंटरनल हो गया, ठीक है, ये हो गया हमारा इंटरनल और ये हमारा हो गया एक्सटर्नल, ठीक है। बस यही समझना था इस क्वेश्चन में, बाकी कुछ भी नहीं था। अब क्या करेंगे कि वॉल्यूम ऑफ आयरन, अगर आयरन की वॉल्यूम निकालेंगे तो वॉल्यूम ऑफ एक्सटर्नल minus volume of internal. तो बस कुछ नहीं करना है, length into breadth into height minus length into breadth into height. अब इसको आप सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये जितना भी आएगा वो सब होगा किसमें, सेंटीमीटर क्यूब में। ये आपको कमेंट करके बताना है, कमेंट में आपको इसका आंसर बताना है कि आपका आंसर कितना आया। ठीक है, फिर मैं रिप्लाई करके बताऊंगा कि आपका आंसर सही आया या गलत आया। ठीक है, तो कितना सेंटीमीटर, जितना सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए बोला है 1 cubic centimetre of iron weight 7.5 gram, मतलब एक सेंटीमीटर क्यूब आयरन की वैल्यू है 7.5 ग्राम। ठीक है, तो जितना सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा उसमें क्या करेंगे, 7.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उतना ग्राम हो जाएगा। मान लीजिए यहाँ पे कोई भी 7 सेंटीमीटर क्यूब आया तो उसमें क्या करेंगे, 7.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ग्राम में आ जाएगा। ग्राम में आने के बाद अब लास्ट में इसको आपको किलोग्राम में बनाना होगा, तो जो भी आया रहेगा ये, ठीक है, जो भी आया रहेगा उसको क्या करेंगे, 1000 से डिवाइड कर देंगे तो ये किसमें बन जाएगा, किलोग्राम में। तो आपको आंसर किलोग्राम में बता करके कमेंट में करना है और बताना है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया। अगर समझ में आया है तो like. A metallic right circular cone 20 cm high and whose vertical angle is 60 degree is cut into two parts at the middle of its height by a plane parallel to its base. If the frustum so obtained to be drawn into a wire of diameter 1/16 cm, find the length of wire. Very important question. अब इसमें क्या हो रहा है, metallic right circular cone 20 centimetre height. अच्छा, राइट सर्कुलर कोन है, चलिए बना लेते हैं। ये कुछ ऐसा हो रहा है ना, राइट सर्कुलर कोन। ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है बट 6 मार्क्स का है तो थोड़ा तो रहेगा ही। अब इसको किया गया whose vertical angle is 60 degree, ये 60 डिग्री है, ठीक है। Cut into two parts at the middle of its height, जो इसकी हाइट है टोटल 20 सेंटीमीटर, इसके मिडिल से यानी 10 सेंटीमीटर पे इसको कट कर दिया गया। तो आपको ये समझ में आ गया कि यहाँ से यहाँ तक कितना है, 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो 10 सेंटीमीटर में इसको कट कर दिया गया। Plane parallel to its base, बिल्कुल इसके बेस के पैरेलल है। If the frustum obtained, frustum देखिए बन गया, ये वाला हमारा पार्ट जो है फ्रस्टम ही तो है, ये फ्रस्टम बन गया। बोला है so obtain into a wire, ये frustum so obtain be drawn into a wire of 1/16 centimetre, मतलब जो फ्रस्टम बना है उसको एक वायर के रूप में क्या करना है, वायर के रूप में उसको मर्ज कर देना है। तो आप कह सकते हैं कि जो इस फ्रस्टम का वॉल्यूम होगा वही वायर का वॉल्यूम होगा, क्योंकि इसी फ्रस्टम से उस वायर को बनाया जा रहा है। तो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम Volume of frustum equal to volume of wire, यही बनने वाला है यहाँ पे। लॉजिक तो यही है, क्योंकि बोल रहा है कि जो फ्रस्टम बन रहा है उसी से क्या करना है, वायर बनाना है, तो इसका मतलब दोनों का वॉल्यूम सेम होगा। तो ये क्वेश्चन लॉजिक यही है, देखने में आसान लग रहा है। तो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम, अब देखिए जो फ्रस्टम बनता है वो बनता किससे, फार्मूला कैसे याद रखेंगे कि फ्रस्टम किससे बनता है, कोन से बनता है, ठीक है। और कोन का वॉल्यूम कितना होता है, 1/3 पाई are square h होता है, ठीक है। तो फ्रस्टम का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, सब कुछ ऐसे मैंने बताया हुआ है, तो 1/3 भी रहेगा, पाई भी रहेगा। यहाँ पे फ्रस्टम में दो रेडियस हो जाता है, तो दोनों radius r1 square r2 square, suppose किया कि इधर का r1 है और इधर का मान लिया r2 है, ठीक है। तो r1 square plus r2 square plus r1 r2, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हैं r square है ना, तो स्क्वायर स्क्वायर, यहाँ पे भी स्क्वायर, मतलब इसको लिए पड़े, मतलब r square के रूप में ही लेना है। r1 into r2 करेंगे तो उसी फॉर्म में लेंगे तभी तो आंसर आएगा। तो ये फ्रस्टम का होता है क्या, वॉल्यूम, तो ये मैंने रख लिया, ठीक है। अब वॉल्यूम ऑफ वायर की बात करें तो जो वायर होता है वो सिलेंडर के फॉर्म में होता है। वायर किस फॉर्म में होता है, सिलेंडर के फॉर्म में होता है। तो सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होता है, पाई are square H होता है, ठीक है। तो बस अब हमें सॉल्व कर लेना है। तो हाइट तो हमें निकालनी है, जो सिलेंडर है उसकी हाइट तो हमें निकालनी है। तो हाइट को हम सपोज कर लेते हैं x है, तो ये हो गया पाई। आर की वैल्यू देखें, जो वायर है उसका डायमीटर 1/16 है, तो रेडियस क्या होगा, 1/16 का हाफ, यानी रेडियस हो जाएगा 1/32, 1/32। ये बात समझ में आई, क्योंकि जब डायमीटर 1/16 है, 1/16, तो जब इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो रेडियस बन जाएगा, तो 2 से डिवाइड करेंगे तो नीचे ही तो होगा, तो 1/32 रेडियस हो गया। और इस हाइट को x मान लेते हैं, या वायर की जो लेंथ है उसको मान लेते हैं L, ठीक है। L हमें ये कैलकुलेट करना है, इसका भी आंसर आप ही को बताना है, बस मैं एक ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है। वैल्यूज रख करके सॉल्व करके आपको बताना है। उसके बाद अब दिक्कत क्या फंस रही है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, देखें दिक्कत क्या है। इधर जब वैल्यू रखेंगे 1/3 पाई, ये हो जाएगा r1 square, ये हो जाएगा r2 square, ये हो जाएगा r1 r2, और ये हो जाएगा मल्टीप्लाई में हाइट, ठीक है। तो अब देखें दिक्कत क्या है यहाँ पे कि पाई से पाई तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब 3 भी चलिए ठीक है, 3 का भी सॉल्व हो जाएगा। दिक्कत हो रही है कि r1 r2 की वैल्यू हमें नहीं पता है, तो r1 r2 की वैल्यू हमें यहाँ पे निकालनी पड़ेगी, अदरवाइज ये सॉल्व नहीं होगा, ठीक है। तो मेन यहाँ पे समस्या है केवल r1 r2 की वैल्यू को निकालना। और हाइट की अगर बात करेंगे तो जो फ्रस्टम की हाइट है वो दिया है, h की वैल्यू कितना दिया है, h की वैल्यू 10 दिया हुआ है, फ्रस्टम की हाइट कितना दिया है, 10 दिया हुआ है। तो ये वैल्यू आपको दी हुई है। बस आपको यहाँ पे मेन समस्या किसकी है, r1 और r2 की, ठीक है, क्योंकि सारी वैल्यूज तो हमें पता है, आराम से निकालेंगे। तो r1 r2 की वैल्यू कैसे निकालेंगे, अब इसके लिए हम लोग लगाते हैं।
अब देखिए सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई हैं, तो मैं इतना सब कुछ इरेज कर दे रहा हूँ। बस अब मैं केवल R1 R2 को निकाल के बता देता हूँ, उसके बाद आप सॉल्व करके कमेंट करके बताएंगे कि आपका आंसर कितना आया, फिर मैं बताऊंगा वो सही है या देखिए R1 R2 निकालने के लिए मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ कि ये जो ट्रायंगल है, इस छोटे वाले को मैंने ले लिया, ठीक है, इस वाले को मैंने लिया, ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगा।
हाँ
यहाँ देखिए पूरा 60 है तो ए वाला कितना होगा, 30 होगा। और मैंने बताया था कि बीच से कट हुआ है ना, तो नीचे का 10 है तो ऊपर वाला ए भी तो 10 होगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक ए भी तो 10 होगा। तो हमें पता चल गया कि ए वाली लेंथ 10 है और ए वाली लेंथ क्या है, R1 है। क्लियर है। अब इस R1 को हमें निकालना है, तो हम लगा सकते हैं यहाँ पे कि जो ए एंगल है, तो एंगल के सामने की साइड होती है परपेंडिकुलर, ठीक है, और ए हमारा जिस पे एंगल बना है ये क्या होता है, बेस होता है। तो परपेंडिकुलर और बेस में रिलेशन क्या होता है, tan का होता है। तो tan 30 equal to perpendicular upon base, ये आपने पढ़ा है। तो tan 30 की वैल्यू होती है 1/√3, परपेंडिकुलर की वैल्यू है R1 और बेस कितना है 10, तो R1 की वैल्यू कितनी आ गई 10/√3, ठीक है। तो यहाँ से मिल गई आपको R1 की वैल्यू। उसके बाद अब हम आते हैं R2 की वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो R2 की वैल्यू भी सेम टू सेम इस पूरे बड़े वाले ट्रायंगल को ले लेंगे। तो जब बड़े वाले को लेंगे तो देखिए कुछ ऐसा मिलेगा। तो ए वाला तो 30 बिल्कुल चलेगा, बस यहाँ पे जो हाइट है ये पूरी यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो हाइट ए देखिए आपको कितनी पता चल गई, 20 पता चल गई। अब ए वाला डिस्टेंस कितना है, R2 है, तो ए R2 है, तो सेम टू सेम यहाँ फंडा कि tan 30 जब आप लगा देंगे tan 30 है ना, तो ए हो जाएगा परपेंडिकुलर यानी R2 और बेस कितना हो जाएगा 20, तो tan 30 की वैल्यू हो गई 1/√3, तो R2 upon में 20, तो R2 की वैल्यू कितनी आ गई 20/√3। तो ए आपकी R2 की वैल्यू आ गई और ए आपकी R1 की वैल्यू आ गई। जैसे इन दोनों को रखेंगे आपका आंसर आ जाएगा। तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे कि आपका आंसर कैसा आया, क्या ये क्वेश्चंस जो मैंने लिए हैं आपके लिए हेल्पफुल रहे या नहीं रहे, सब कुछ कमेंट करके बताएंगे। और इसके बाद जो दूसरा वाला पार्ट होगा उसमें क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर के क्वेश्चन 10 में कंप्लीट करा दूंगा। तो I hope ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो आप लाइक करिए और thanks का कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Okay, thanks for watching.